जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी का स्वागत है मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपको सब्जियों में ये चीज़ें दिखाई देती हैं या फिर आपको हम ऐसी चीज़ें बताने वाले हैं, सपने में जो चीज़ें दिखाई देती हैं बहुत ज़्यादा, तो आप समझ सकते हैं आने वाली संतान क्या है, बेटा है या बेटी है। क्योंकि जब भी प्रेग्नेंट होती हैं महिला तो उनको सपने ज़रूर दिखाई देते हैं और बहुत तरीके के दिखाई देते हैं, लेकिन उनका मतलब भी समझना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो आपको हम बताने वाले हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर साइड में ऑल को प्रेस करें हमारी इसी तरह की वीडियो प्राप्त करने के लिए। ठीक है, सबसे पहले सपने की बात करते हैं। सबसे पहला जो हमारा सपना है वो है, अगर आपको दूध बहुत ज़्यादा दिखाई देता है सपने में तो आप समझ सकते हैं कि आने वाली संतान एक लड़का है। अगर नहीं दिखाई देता है दूध, आपको पूरी pregnancy नहीं दिखाई दिया, तो आप समझ लीजिए कि आने वाली संतान एक लड़की ही होगी। अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आपको दूध उबलता हुआ लाते हुए या फिर कोई दे रहा है, इस तरीके से दिख रहा है, तो ये लड़का होने का संकेत माना जाता है। अगर दूध फैल रहा है तो ये शुभ संकेत नहीं माना जाता। दूसरे लक्षण की बात करते हैं, अगर आम पेड़ से तोड़ रही हो, अमरूद तोड़ रही हो, बैंगन तोड़ के ला रही हो, या कोई आपकी झोली में डाल रहा है या आप खरीद कर ला रही हो, तो ये भी एक लड़का होने का लक्षण माना जाता है। अगर इन सभी को आप नहीं देख रही हो तो ये लड़की होने का लक्षण माना जाता है। पुरुष लिंग की चीज़ें तभी दिखाई देती हैं तब गर्भ में लड़का होता है। अगले लक्षण की बात करते हैं, आपको अगर आपको नारियल दिखाई देता है, बहुत ज़्यादा नारियल दिखाई देता है, या फिर कोई साधु महात्मा आपको दिखाई देता है बहुत ज़्यादा, आपके दरवाजे पर फूलों की टोकरी है वो दिखाई दे रही है बार बार, तो ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं, अगर आपको सपने में आलू दिखाई देते हैं, बहुत ज़्यादा आलू दिखाई देते हैं, पपीता दिखाई देता है, अनार दिखाई देते हैं, सेब दिखाई देता है, तो ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक लड़के को कंसीव किया हुआ है, क्योंकि ये लक्षण काफ़ी प्रचलित भी है और ये लक्षण सही भी निकलते हैं। तो ये जो लक्षण है लड़का होने के टाइम पर दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं आपकी बॉडी में क्या-क्या होता है। देखो, अगर आपकी छठवें महीने से कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है और पूरे नौ महीने तक रहता है तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। अगर आपके शोल्डर में दर्द रहता है, पूरी pregnancy रहता है, तो ये भी एक लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। तो ये लड़का होने की निशानी होती है। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।